Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी सरस्वती माता का पंचामृत अभिषेक की विधि। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। शुरू से लेके आखिरी तक मेरी वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो शुरू करते हैं। हमने चौकी पे पीला कलर का आसन लगाया है और यहाँ पे हमने सरस्वती माता को विराजमान कर रखा है और यहाँ मैंने दो तिल के तेल का दीपक लिया है और अब हम सरस्वती माता का पंचामृत से अभिषेक करेंगे। तो हम सबसे पहले हम दीपक में हल्दी और चंदन का तिलक करेंगे, फिर दीपक में हम अक्षत चढ़ाएंगे और फिर हम दीपक में फूल अर्पित करेंगे। फिर हम सरस्वती माता का नाम लेते हुए दीपक को प्रज्वलित करेंगे। तो हमने यहाँ तिल के तेल का दीपक लिया, आप चाहे तो घी का भी दीपक ले सकते हैं, जैसी आपकी श्रद्धा है। इसके बाद हमने यहाँ कच्चे कच्चा दूध लिया है और हम सरस्वती माता का मंत्र बोलते हुए माता को दूध से स्नान कराएंगे। दूध के स्नान के बाद हम दही से माता को स्नान कराएंगे और हम मंत्र बोलते हुए स्नान कराएंगे माता को। फिर हम घी से स्नान कराएंगे मंत्र बोलते हुए सरस्वती माता को। फिर हम शहद से स्नान कराएंगे मंत्र बोलते हुए। इसके बाद हम शक्कर लेंगे और शक्कर से स्नान कराएंगे मंत्र बोलते हुए सरस्वती माता को। फिर हम जल से स्नान कराएंगे मंत्र बोलते हुए। और ये सारा जो चरणामृत बन गया है, हम प्रसाद के रूप में परिवारजन ग्रहण कर लेंगे बाद में। और फिर हमने चंदन का पानी लिया है, मंत्र बोलते हुए माता को स्नान कराएंगे चंदन के पानी से। फिर हमने कुमकुम का जल लिया है, मंत्र बोलते हुए कुमकुम से हम स्नान कराएंगे। फिर हम फूलों से माता को स्नान कराएंगे मंत्र बोलते हुए। फिर हमने जल में थोड़ा सा गुलाब जल मिलाया है, मंत्र बोलते हुए सरस्वती माता को स्नान कराएंगे। फिर हम जल से स्नान करा देंगे। तो हमारा पंचामृत स्नान हो गया है माता का। ये छोटा सा सिंहासन है, यहाँ पे थोड़े से अक्षत रख के हमने माता को विराजमान किया है और हल्दी चंदन कुमकुम का तिलक करा है, अक्षत अर्पित किया है और इत्र लगाया है हमने माता को और पीले फूल अर्पित कर देंगे। और भोग में मैंने आम लिया है और जल लिया है। उसके बाद हम माता को धूप से पूजा करेंगे। फिर हम माता की कपूर आरती करेंगे। फिर हम आरती में तीन बारी जल से आचमनी करेंगे। उसके बाद हम माता को फूलों के द्वारा आरती देंगे।
फिर हम भोग में भी तीन बारी जल से आचमनी करेंगे। भोग आप अपनी श्रद्धा अनुसार ले सकते हैं। फिर हम माता से विनती करेंगे भोग स्वीकार करने के लिए। भोग और जल माता को भोग लगाएंगे। भोग और फिर हाथों में हम फूल और अक्षत और रोली लेके माता से प्रार्थना करेंगे। अगर हमसे पंचामृत स्नान की विधि में किसी प्रकार की कोई गलती हुई तो क्षमा करना, हमारी पूजा स्वीकार करना। उसके बाद हम मत्था टेकेंगे, हाथ जोड़ेंगे और थोड़ा सा जल हम अपने पूजा के आसन के नीचे छिड़क के अपने माथे से लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी पूजा भी हो गई है। आप माता को डेली भी आप पंचामृत स्नान करा सकते हैं, गुरुवार के दिन भी करा सकते हैं। आप बसंत पंचमी के भी दिन इस प्रकार से स्नान करा सकते हैं माता को। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।